हाँ तो भाई जी स्वागत है हमारा और एक ब्रांड न्यू वीडियो पर। तो दोस्तों अगर आप एक vi का सिम यूज़ करते हो और अगर आपका vi का सिम में इंटरनेट स्पीड बहुत ज़्यादा स्लो चल रहा है, आपका फ़ोन में ठीक ठाक नेटवर्क भी नहीं आ रहा है, जिसकी वजह से आपका जो इंटरनेट स्पीड है वो बहुत ज़्यादा स्लो है, आप कोई भी ऑनलाइन पे वीडियो वगैरह देखने के टाइम पे आपका जो वीडियो है वो लोडिंग होना लगता है। और दोस्तों अगर आप ऑनलाइन गेम्स वगैरह खेलते हैं उसमें अगर आपका पिंग बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है, पिंग स्टेबल नहीं रहता है, पिंग अप डाउन होता है, तो दोस्तों आप इस वीडियो को बिना स्किप करके पूरा एंड तक वॉच कीजिए, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में हम आपके लिए लेके आ चुके हैं vi सिम का एकदम लेटेस्ट apn सेटिंग को लेके। इसको सेट करके दोस्तों आप आपका इंटरनेट स्पीड को पहले से बहुत ज़्यादा फास्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों कृपया करके आप इस वीडियो को बिना स्किप करके पूरा एंड तक वॉच कीजिए और इसी तरह का और भी हेल्पफुल वीडियो सबसे पहले पाने के लिए आप इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों चलिए बिना देरी करके इस वीडियो को यही से शुरू करते हैं। तो दोस्तों vi का apn सेटिंग को सेट करने के लिए सबसे पहले आपका मोबाइल का सेटिंग में आपको चले जाना है। जाने के बाद यहाँ पर SIM card and mobile network करके एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। तो इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका सामने दो सिम्स हो जाएगा। इनमें से आपका जो vi का सिम है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों नीचे आपको एक्सेस पॉइंट नेम करके एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको इस एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। तो इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करते आपको फोन में जो पुराना apn सेटिंग है vi सिम का वो यहाँ पर शो हो जाएगा, उसको आपको यहाँ पर रीसेट का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके रीसेट कर लेना है। और दोस्तों न्यू apn सेट करने के लिए जो ऑप्शन दिया हुआ है आपको इस न्यू apn का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। तो दोस्तों न्यू apn का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करते ही आपका सामने एक एम्प्टी फॉर्म दे देगा। तो मेरा वीडियो को देख के आपका फ़ोन में इस फॉर्म को सेम टू सेम आपको फिलअप कर लेना है। उसके बाद ही आपका जो इंटरनेट स्पीड है वो फास्ट चलना शुरू कर देगा। तो दोस्तों सबसे ऊपर जो आपको यहाँ पर नेम का ऑप्शन दिख रहा है, इस नेम का ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है vi, vi का V capital letter पे होगा। Vi लिखने के बाद एक स्पेस देना है और आपको यहाँ पर टाइप करना है N E T net, net का भी एन कैपिटल लेटर पे होगा। उसके बाद फिर से और एक स्पेस देना है और आपको यहाँ पर C O double N E C T connect लिख देना है और कनेक्ट का भी दोस्तों सी यहाँ पर कैपिटल लेटर पे होगा। लिखने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ओके कर देना है और ओके करने के बाद दोस्तों उसके नीचे है apn का ऑप्शन, इस apn का ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर स्मॉल लेटर पे टाइप करना है V I N E T, V I net. तो दोस्तों vi नेट आपको इस तरीके से स्मॉल लेटर पे लिख के यहाँ पर भी ओके कर देना है। देने के बाद उसके नीचे है प्रॉक्सी ये not set रहेगा, उसके नीचे है पोर्ट ए भी not set रहेगा, उसके नीचे है यूजर नेम का ऑप्शन।
आपको इस यूज़र नेम का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है वोडाफोन। वोडाफोन का भी कैपिटल लेटर पे होगा। वोडाफोन लिखने के बाद एक स्पेस देना है और आपको यहाँ पर इंडिया टाइप करना है। इंडिया का आई कैपिटल लेटर पे होगा। तो वोडाफोन आइडिया इस तरीके से लिख के यहाँ पर भी ओके कर देना है। देने के बाद दोस्तों उसके नीचे पासवर्ड ए नॉट सेट रहेगा, उसके नीचे है सर्वर, तो आपको इस सर्वर का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है W W W dot V I N E T net dot C O M. तो दोस्तों यहाँ पर सारा लेटर एक साथ होगा और स्मॉल लेटर पे होगा। इस तरीके से आपको यहाँ पर लिखने के बाद ओके कर देना है। देने के बाद दोस्तों उसके नीचे कुछ ऑप्शन है जैसे कि M M S C, M M S proxy, M M S port, M C C and M N C. इनमें से कोई भी ऑप्शन आपको छेड़छाड़ नहीं करना है। और M C C and M N C दो जो ऑप्शन है ये आपका एरिया का हिसाब से ऑटोमेटिक सेट हो जाएगा, तो इस ऑप्शन को भी आपको बिल्कुल छेड़छाड़ नहीं करना है। तो नीचे आपको ऑथेंटिकेशन टाइप करके एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करके आपको यहाँ पर PAP और CHAP option को सिलेक्ट कर लेना है। करने के बाद उसके नीचे है apn टाइप का ऑप्शन, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है स्मॉल लेटर पे N E T net. Net लिखने के बाद एक कॉमा लगाना है। उसके बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है C O double N E C T connect. Connect भी यहाँ पर स्मॉल लेटर पे होगा, फिर से इसके साथ एक कॉमा लगाना है और यहाँ पर आपको फिर से टाइप करना है एस यू पी एल, ये भी दोस्तों यहाँ पर स्मॉल लेटर पे होगा। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर लिख के ओके कर देना है। करने के बाद दोस्तों नीचे आपको apn प्रोटोकॉल करके एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करके आपको I P V four oblique I P V six का ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। करने के बाद दोस्तों उसके नीचे है apn रोमिंग प्रोटोकॉल का ऑप्शन, यह पर भी क्लिक करके आपको I P V four oblique I P V six का ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। करने के बाद दोस्तों नीचे आपको BRR करके एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको इस BRR का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। सबसे ऊपर जो आपको यहाँ पर नॉन स्पेसिफाइड करके एक ऑप्शन टिक दिख रहा है, इसको आपको यहाँ पर अनटिक कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर LTE और HSPAP को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पर आपको I S nine five A और NR ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ओके कर देना है। और ओके करने के बाद दोस्तों इस फॉर्म को अब आपका फोन में सेव कर देना है। सेव करते ही दोस्तों आपका सामने नया एक vi सिम का apn सेटिंग शो हो जाएगा। तो इस apn को सबसे पहले आपको सिलेक्ट कर लेना है और आपको यहाँ से बैक चले जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों थोड़ा सा टाइम आपको यहाँ पर वेट कर लेना है। उसके बाद आप आपका मोबाइल का डाटा ऑन करके इंटरनेट चलाना। देखना है दोस्तों आपका जो इंटरनेट स्पीड है वो पहले से बहुत ज़्यादा फास्ट चलना शुरू कर दिया है। तो आपका इंटरनेट स्पीड अभी कितना दे रहा है दोस्तों नीचे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर इस वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लेना इसी तरह का और भी हेल्पफुल वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ अगला कोई नया वीडियो लेके। जय हिंद दोस्तों।